Hello Everyone, Welcome to Success with Rai Academy, Current Affairs, Current Affairs में आज हम 22 January 2019 के important questions को discuss करेंगे और इसमें उनी questions को लिया गया है जो exam के point of view से most important है हर question के साथ आपको important facts बताए जाएंगे जिसे आपको note करते हुए चलना है इस वीडियो का PDF लिंक आपको description box से मिल जाएगा आप उसे वहाँ से download कर सकते हैं जो लोग हमारे channel पर पहली बार आ रहे हैं वो इसे subscribe कर लिजेगा, bell icon को press कर लिजेगा ताकि आपको वीडियो का notification मिलता रहे और अगर आपको वीडियो अच्छे लगता है तो इसे like और share कर दीजेगा, अब चलिए वीडियो को सुरू करते हैं पहला question है किस सांसत को संसद रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया है औप्शन से अनुराग ठाकुर, जोतिरादित्य सिंदिया, सचिन पाइलेट, राहुल गांधी इसका right answer होगा, first option अनुराग ठाकुर अनुराग ठाकुर को संसद रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया है हिमाचल परदेश के सांसद अनुराग ठाकुर को जूरी कमिटी स्पेशल अवार्ड स्रेणी के तहत सांसत के रूप में उनके विशिष्ट परदर्सन के लिए संसत रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया है अन्राग ठाकुर जूरी समिती का पुरुसकार प्राप्त करने वाले पहले भाजपा सांसत बने हैं 12 सांसतों को यह सम्मान दिया गया है संसद रत्न पुरुषकार की स्थापना 2010 में पूरु राष्टपती डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम द्वारा की गई थी अब अनुराग ठाकूर हिमाचल परदेश के हैं तो आईए हिमाचल परदेश के बारे में जान लेते हैं देखिए ये हैं हिमाचल परदेश इसकी सीमा पांच राज्यों से लगती है जम्मु कस्मीर पंजाब हरियाना उत्तर परदेश और उत्तराखंड जनसंख्या की दरश्टी से हिमाचल परदेश भारत का 21 सबसे बड़ा राज्य है जो भारत की कुल छेतरफल का दिसमलोब 57 प पुरुश पर है चेतरफल की दरश्टी से यह भारत का 28 सबसे बड़ा राज्य है यहां की साखचर्तादर 82.80 है जिसमें पुरुश साखचर्तादर 84.53 और महिला साख debtor 75.93 है यहां की लोग सभा सीते चार है और राज्य"-सभा सीते 3 है इमाचल परदेश की स्थापना 25 जन राज जी बना था हिमाचल प्रदेश की कैपिटल है सिम्ला यहां के गवर्नर है आचार देवरत और यहां के मुख्य मंत्री है जैराम ठाकुर नेश कोशिन पर आते हैं दो दिवसिये एग्री विजन 2019 सम्मेलन कहां आयोजित किया गया है ओप्शन्स हैं चंडिगण, हैदराबाद, लखनव या फिर जैपुर इसका राइट एंसर होगा सेकंड ओप्शन हैदराबाद दो दिवसिये एग्री विजन 2019 सम्मेलन का सुभारम हैदराबाद में किया गया है स्मार्ट और सस्टेनेबल एग्री कल्चर के लिए एग्रो सॉल्यूशन की कल्पना पर हैदराबाद में दो दिवसिये एग्री विजन 2019 सम्मेलन आयोजित किया गया है इसका उद्गाटन भारत के उप राष्टपती M.Wankaya Naidu द्वारा किया गया है सम्मेलन सयुक्त रूप से प्रोफेसर जय संकर तेलंगाना राज्जी क्रसी विस्विद्याले और भारतिय उद्विद्योग परिशंग यानि की CII और कारनल विस्विद्याले USA द्वारा आयोजित किया गया है अब इस सम्मेलन का अवजन हैद्राबाद में हो रहा है जो की तेलंगाना की राजधानी है तो सबसे पहले तेलंगाना का मैप देखते हैं देखें यह है तेलंगाना राज्य इसकी सीमा महराष्ट्र, करनाटक, आंदरपरदेश, उडीसा और छतिसगर से लगती है हैद्राबाद इसकी कैप्टल है, गवर्नर है यहां के ESL नरसिंबन और यहां के मुख्य मंत्री है के चंद सेखर राओ, जनसंख्या की दरश्टी से तेलंगाना भारत का बारवा सबसे बड़ा राज्य है जो 2.97 पूरी जनसंख्या का प्रतिसत रखता है यहां का लिंगा नुपात 985 महिला प्रति हजार पूरुस पर है, छेतरफल की दरश्टी से तेलंगाना भारत का बारवा सबसे बड़ा राज्य है और साक्छरतादर यहां की 6.46 पूरुस साक्छरतादर चोहतर दिसमलो 95 पूरुस पूरुस साक्छरतादर 57.92 पूरुस पंद्रवाँ प्रवासी भारतिय दिवस कहां पर आयोजित किया जा रहा है? आप्शन्स हैं जैपुर, आगरा, वाराणसी, लख evacuation इसका right answer होगा, third option वाराणसी पंद्रवा प्रवासी भारतिय दिवस उत्तर प्रदेश के वारानसी सहर में आयोजित किया जा रहा है इस तीन दिवसी ये कारिकरम का आयोजन पहली बार वारानसी में किया जा रहा है और इस वर्ष इसकी थीम है मुख्य अतिती के रूप में मौरिसस के प्रधान मंत्री परविंदर कुमार जुगनौत सहित भारतिय मूल के कई विस्वनेता इस कारिकरम में भाग लेंगे मौरिसस की करेंसी है मौरिसस रूपी यहां की कैप्टल है पोर्ट लुइस और इसका आयोजन उत्तर प्रदेश में हो रहा है तो सबसे पहले मैप देखिए यह है उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश की सीमा उत्तराखंड, नई दिल्ली, हर्याना, राजस्थान, मध्य प्रदेश, चतिसगर, जारखंड और बिहार से लगती है चेतफल की द्रश्टी से यह भारत का चौथा सबसे बड़ा राज्जी है जनसंख्या की द्रश्टी से पहला सबसे बड़ा राज्जी है यहां का लिंगा नुपात 908 महिलाएं प्रती हजार पूरुस पर है यहां कि साक्षर्टादर 67.68 परतीसत है जिसमें पुरुष साक्षर्टादर 77.28 परतीसत है यहां कि उत्तरपरदेश की कैप्टल लखनव है यहां कि मुख्य मंतरी योगी आधित्यनात है और गवर्नर राम नाइक है स्टीफन लॉक्वेन को किस देश का पुना प्रधान मंत्री चुना गया है यानि इनका दूसरा कारेकाल होगा और इनका कारेकाल चार वर्सका होगा स्टीफन की राजधानी है स्टॉक होम और यहां की करेंसी है क्रून नेश्ट कोशन पर आते हैं किस देश के सेंटरल बैंक ने सौ रुपए से अधिक मूल वर्ग के भारतिये नोटों पर प्रतिबंद लगाने की गोशना की है आप्शन्स हैं पाकिस्तान, नेपाल, सिरलंका, भूटान इसका राइट अंसर होगा सेकंड आप्शन नेपाल नेपाल की सेंटरल बैंक ने भारत के सौ रुपए से अधिक मूल वर्ग के भारतिये नोटों पर प्रतिबंद लगाने की गोशना की है नेपाल के केंद्री बैंक ने 2000 रुपए 500 रुपए और 200 रुपए के मुलवर के भारती नोटों के उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया है या एक ऐसा कदम है जो भारती परेटकों को पूर्व में भारती मुद्रा का व्यापक रूप से उपयोग करने वाले हिमालई देश में जाने से प्रभावित कर सकता है नेपाल राष्ट बैंक ने नेपाली यात्रियों, बैंकों और वित्य संस्थानों को 100 रुपए से अधिक के भारती नोटों को रखने से रोकने हेतु एक परिपत्र जारी किया है नेपाल के सेंटरल बैंक को नेपाल राष्ट बैंक कहा जाता है जिसकी स्थापना 1956 में हुई थी और इसके गवर्णर है डॉक्टर चिरन जीव नेपाल के प्रधान मंत्री है केपी सर्मा ओहली यहां की प्रेसिडेंट है विद्या देवी भंडारी यहां की कैप्टल है काटमांडू और यहां की करेंसी है नेपाली रुपिया आईए नेक्ट कोशन पर आते हैं नेक्ट कोशन है 2020 के लिए किस सहर को वास्तु कला की विस उराजधानी के रूप में नामित किया गया है ओप्शन्स हैं रियो डी जनेरियो वासिंग्टन डी सी आगरा जैपूर इसका राइट एंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन रियो डी जनेरियो 2020 के लिए रियो डी जनेरियो को वास्तु कला की विस उराजधानी के रूप में नामित किया गया है युनेस्को ने ब्राजील के सहर रियो डी जनेरियो को चुना है पहली वास्तु कला की विस उराजधानी के रूप में रियो डी जनेरियो की जो इस बार की थीम है वो है All the और सतत विकास के लिए ग्यारवे लक्ष के लिए अंतराश्टिय रूप से सहमत 2030 एजंडा को बढ़ावा देने के लिए इसको आयोजित किया जाएगा यहां पर युनेस्को सबसे पहले हम युनेस्को का फुल फॉर्म जानते हैं United Nations Educational Scientific and Cultural Organization युनेस्को का फुल फॉर्म होता है इसका हेड़कॉर्टर पेरिस फ्रांस में है और इसके महानिदेशक हैं फ्रांस के आड्रे ओजुले जो की ग्यारवे क्रम के महानिदेशक हैं इसकी स्थापना यानि की युनेस्को की स्थापना चार सभि result 3 नमबर 1946 को हुई थी अब यहां पर ब्राजील ब्राजील देश की बात आ रही है तो सबसे पहले देखते हैं घर कि यह ब्राजील की स्केपীर्टाल है ब्राजीलिया यहां की करंसी है ब्राजीली रियल और यहां के प्रेसीडेंट ऩैं जयर बोलsych नारो जयर बोलक तो ना रो, नेश्ट कोश्चन पर आते हैं, वर्ल्ड एकोनॉमिक फोरम की वार्सिक बैठक कहां सुरू की गई है, ओप्शन सें जापान, चीन, अमेरिका, स्विजजर लेंड, इसका राइट एंसर होगा, फोर्थ ओप्शन स्विजजर लेंड, वर्ल्ड एकोनॉमिक फोरम की वार्सिक बैठक स्विजजर लेंड के दाओस सहर में आयोजित की गई है, और इस बार इसका थीम है, ग्लोबलाइजेशन 4.0, शेपिंग अग्लोबल अर्किटेक्चर इन दा एज ओफ दा फोर्थ इंड़स्टियर रिवोल्यूशन, इसका थीम है, वर्ल्ड एकोनॉमिक फोरम, इसका हेट कॉर्टर है जिनेवा स्विजर लेंड में, इसकी स्थापना जन्वरी 1971 को ही थी, इसके संस्थापक और कारकारी अध्यक्ष हैं क्लाउस स्वाप, नेश्ट कोशिन पर आते हैं, रक्षा मंत्री निर्मला सीता रमन द्वारा किस राज्ज में डिपो ब्रिज का उधगाटन किया गया है, आप्षन्स हैं उत्तर प्रदेश, अरुनाचल प्रदेश, पंजाब, तेलंगाना, इसका राइट एंसर होगा, सेकेंड आप्षन अरुनाचल प्रदेश, रक्षा मंत्री निर्मला सीता रमन द्वारा अरुनाचल प्रदेश में डिपो ब्रिज का उधगाटन किया गया है, ने भारत चीन सीमा पर पुल का निर्माण किया है, पुल का निर्माण 2011 में सुरू हुआ था, और पुल बनने की कुल लागत 4847.83 लाख रुपए थी, और इसे केंडरी सड़क और परिवहन राजमार्ग मंत्राले द्वारा वित्पोसित किया गया है, यह ब्रिज अरुनाचल प्रदेश में बन रहा है, तो सबसे पहले अरुनाचल प्रदेश का मैप देखते हैं, यह है अरुनाचल प्रदेश, अरुनाचल प्रदेश की सीमा असम नागा लेंड से लगती है, और यहां के मुख्य मंत्री है पेमा खांडू, यहां के गवर्नर है बीडी मिश्रा और यहां की कैपिटल है इटा नगर जनसंख्या की दरश्टी से अरुनाचल प्रदेश भारत का 27 वां सबसे बड़ा राज्य है छेतफल की दरश्टी से पंदरवा सबसे बड़ा राज्य है यहां का लिंगा नुपात 920 महिलाएं प्रती 1000 पुरुस पर है यहां की साक्षर्टादर 65 दिसमलो 38 पुरुस साक्षर्टादर 72 दिसमलो 55 पुरुस और महिला साक्षर्टादर 57 दिसमलो 7 जीरो है नेक्ट कोशन पर आते हैं दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति मसाजो नूनका का वर्स 113 वर्स की आयू में निधन हो गया वह किस देश के थे ऑप्शन्स है जापान, चीन, भुटान, तिबबत इसका राइट अंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन जापान दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति मसाजो नूनका जिनका 113 वर्स की आयू में निधन हो गया वह जापान देश के थे अप्रैल 2018 में गिनीज बुक आफ वर्ल्ड रिकॉर्ड दुनिया के सबसे बुजुर्ग पुरुस के रूप में पहचाने जाने वाले नूनका का निधन हो गया अब यह जापान के थे तो जापान के बारे में जान लीजिए जापान यह है जापान जापान की कैपिटल है टोक्यो यहां की करेंसी है येन और यहां के पीम है सिंजो अवे यह आज के यानि की 22 जनुरी 2019 के important current affairs थे इस वीडियो का PDF लिंक आपको description box से मिल जाएगा आप उसे वहां से download कर लीजेगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ तो like और share कर दीजेगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद